आज का वर्दान, मन्सा और वाच्चा की शक्ती को यथार्थ और समर्थ रूप से कार्य में लगाने वाले तीवर पुरुशार्थी भवर आये इस वर्दान का स्वरूप बने आउम शांते ये ब्राम्भन जीवन हीरे तुल्ले जीवन है इस जीवन का हर श्वास हर संकल्ब हर बोल हर एक कर्म अमुल्य है क्योंकि इस जीवन में प्राप्त हर एक शक्ति पर्मात्मा द्वारा प्रदत है क्योंकि ये जीवन मिलते ही तन मन धन समय श्वास संकल्ब सब इश्वर अरपन हो गया सब प्रभु प्रसाद के समान अमुल्य बन गया मैं सूस करें अब मैं एक भी संकल्ब व्यर्थ बातों में दुनियावी बातों में व्यक्त बातों में गवा नहीं सकती एक भी बोल इश्वरिय श्रीमत के विरुद्ध इस मुक्ष से उच्चारित नहीं कर सकती मैं सूस करें इस संगम युग की हर सुक्ष्म और स्थूल शक्ती के महत्व को मिरा हर एक संकल्प कल्प कल्पांतर की प्रालब धका आधार बन रहा है मिरा हर एक बोल वर्दाता के वर्दान के समान बन रहा है इसलिए मैं सदा कम बोलती हो धीरे बोलती हो मीठा बोलती हो सूच समझ के त्रिकाल दर्शी स्थिती में इश्वरिय श्रीमत अनुसार बोलती हो मैं एक के अंत में गहरी समाई रहती हो और अपने संकल्पों को एक की शाद में शक्ती शाली बना देती हो ये मेरी एकांत प्रियस्थती संकल्प और वानी की शक्ती को यदार्थ और समर्थ रीती कारे में लगाने की रीती मेरे पुरुशार्थ को तीव्र कर रही है मेरी स्थिती को शक्ती शाली बना रही है मैं इस अमुल्ले धारणा में कभी भी स्वयम को लूस नहीं करती सदा इस अटेंशन में रहती हूं कि मुझे इस जन्म में प्राप्त हर एक शक्ती को व्यर्थ नहीं कवाना है अनुभव करें इस यूग युक्त युक्ती युक्त स्थिती को इस विस्तार से बार सारस्वरुप स्थिती को जो मझे फर्स्ट डिवीजन में आने का अधिकारी बनाती है आउम शादे दे